सारा का सारा जो हमारे resources है bank account बंद कर दिये गए तो ये कैसा चुनाव हो रहा है नेताओं को धमकाए जाता है पैसे देकर सरकारों को गिराये जाता है नेताओं को जेल में डाला जाता है केजरिवाल जी को सोरें जी को ये पूरी की पूरी match fixing करने की कोशिश की जा रही है और ये जो चुनाव हो रहा है नरेंद्र मोदी जी इस चुनाव में match fixing करने की कोशिश कर रहे है ये जो उनका 400 seat का नारा है ये बिना EVM के बिना match fixing के बिना social media और press पर दबाव डाल कर खरीद कर ये 180 पार नहीं होने जा रहा है इंडिया गड़ बंदन के वरिष्टनेता खारगे जी सोन्या जी शरत्पवार जी भगवंत मान जी चंपा सोरें जी अखिलेश यादव जी तेजेश्वी यादव जी सीताराम यचूरी जी फरूक अब्दुल्ला जी दी राजा जी भटचारिया जी महभूबा मुफ्ती जी देरेको ब्रायन जी कलपना सोरें जी तृची सिलवा जी सुनीता केजरिवाल जी देवराजा जी तिरू तोल जी कोरुम अनिस ओमर जी और स्टेज से मैं केजरिवाल जी और सोरें जी कभी नाम लेना चाहता हूं क्यों आज यहां है नहीं मगर दिल में हम सब एक साथ खड़े हैं भाई और बेनों इंडिया गटबंदन के कार्य करता हूं आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार आज कल IPL के मैच चल रहे हैं देखते हो आप लोग मैच फिक्सिंग शब सुनाएं आपने सुनाएं जब बहिमानी से एंपायर पर दबाव डाल कर प्लेयर को खरीद कर कैप्टन को धरा कर मैच जीता जाता है किरकेट में उसको मैच फिक्सिंग कहा जाता है हमारे सामने लोग सबाग चुनाओ है अमपायर किस ने चुने नरेंद्र मोदी ने हमारे टीम में से मैच शुरू होने से पहले दो खिलारियों को अरेस करके अंदर कर दिया तो भाईयों और बेहनों ये जो चुनाओ हो रहा है नरेंद्र मोदी जी इस चुनाओ में मैच फिक्सिंग करने की कोशिश कर रहे है ये जो उनका 400 सीट का नारा है ये बिना EVM के बिना मैच फिक्सिंग के बिना सोशल मीडिया और प्रेस पर दबाव डाल कर खरीद कर ये 180 पार नहीं होने जा रहा है सब मिलाकर आप देखिए कॉंग्रेस पार्टी विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी है हमारे सारे के सारे बैंक अकाउंट बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए है चुनाओ के बीच में देश की सबसे बड़ी ओपोजिशन की पार्टी के सारे के सारे अकाउंट बंद कर दिये गए हमें कैंपेंच चलाना है हमें लोगों को प्रदेशों में भेजना है पोस्टर लगवाने है सारा का सारा जो हमारे रिस्वार्टी है बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए तो यह कैसा चुनाओ हो रहा है नेताओं को धमकाय जाता है पैसे देकर सरकारों को गिराय जाता है नेताओं को जेल में डाला जाता है केजरिवाल जी को स्वरें जी को यह पूरी की पूरी मैच फिक्सिंग करने की कोशिश की जा रही है और यह मैच फिक्सिंग सिरफ नरेंद्र मोदी नहीं कर रहे है यह मैच फिक्सिंग नरेंद्र मोदी और हिंदुस्तान के तीन-चार सबसे बड़े अरब पती मिलकर कर रहे है यह सच्चा ही है और यह मैच फिक्सिंग क्यों हो रही है आई और बेहनों इसका सिर्फ एक लक्ष है कि हिंदुस्तान का सम्विधान जिसने इस देश के गरीब लोगों को अविश्य दिया सपने देखने का हक दिया उस सम्विधान को हिंदुस्तान के गरीब जनता से के हाथ से छीनने के लिए यह मैच फिक्सिंग की जारी है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिस दिन ये सम्विधान खत्म हो गया उस दिन ये हिंदुस्तान नहीं बचेगा इसको पुलीस से हमकी से नहीं चला जा सकता है ये जो सम्विधान है हिंदुस्तान की जनता की अवाज है हिंदुस्तान के दिल की धड़कन है इसको जिस दिन खतम कर दिया गया उस दिन यहाँ पे हिंदुस्तान नहीं बचेगा अलग-अलग स्टेट हो जाएंगे हिंदुस्तान नहीं बचेगा यही इनका लक्ष है यह सोचते है कि सम्विधान के बिना अमकाकर कराकर पुलीस, CBI, ED, Incontext Department के साथ देश चलाया जा सकता है ये सोचते हैं मीडिया के बिना देश चलाया जा सकता है आप मीडिया को खरीद सकते हो आप मीडिया को दबा सकते हो आप मीडिया के रिपोर्टर्स का मुँ बंद कर सकते हो मगर आप हिंदुस्तान की आवाज को नहीं दबा सकते हो इस आवाज को कोई नहीं दबा सकता दुनिया में कोई ताकत नहीं है जो इस आवाज को दबा सकती है बाईों और बेनों बीजेपी के MP ने कहा कि जैसे ही हम चुनाव जीतेंगे मैच फिक्स करके 400 सीटे जीतेंगे वैसे ही हम सम्विधान को बदल देंगे, सम्विधान को रद कर देंगे ये ऐसे ही नहीं बोला गया, ये टेस्ट करने के लिए, आइडिया टेस्ट करने के लिए बीजेपी के MP ने बोला है, ये लड़ाई सम्विधान को बचाने की लड़ाई है, जैसे अकिलेश जी ने कहा, सम्विधान चला जाएगा, गरीबों के हक चले जाएंगे, आरक्षन चला जाएगा, और जो आपका धन है, गरीबों का धन है, किसानों का धन है, मजदूरों का धन है, वो पांच-छे लोगों के हाथ में चला जाएगा, नोट बंदी की, जी एसटी लागू किया, मुझे बताईए, जी एसटी से, नोट बंदी से किस गरीब यक्ति को फाइदा हुआ, किस चोटे दुकानदार को फाइदा हुआ, किस किसान को फाइदा हुआ, किस बेरोजगार युवा को फाइदा हुआ, किसी को नहीं, 40 साल से सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी हिंदुस्तान में आज है एक परसेंट लोगों के पास हिंदुस्तान का पूरा का पूरा धन 20 लोग है जितना धन उतने उनके हाथ में है उतना ही धन 70 करोड लोगों के हाथ में है यह सन्विधान को क्यों मिटाना चाहते है क्योंकि आपका धन जो है आपसे चीनना चाहते है मैंने जाती चंगर्णा की बात की किसानों के MSP की बात की युवाओं को रोजगार देने की बात की यही देश के सामने सबसे बड़े मुद्दे है मगर एक बात याद रखिए अगर आप लोगों ने पूरे दम से वोट नहीं दिया तो इनकी मैच फिक्सिंग काम्याब हो जाएगी यह भूलिये मत और जिस दिन मैच फिक्सिंग काम्याब हो गई उस दिन आपका समविधान हमारा समविधान खतम हो जाएगा जिस दिन समविधान खतम हो गया उस दिन हिंदुस्तान के दिल पर एक बहुत बड़ी चोट लगेगी तो यह जो चुनाओ है यह चुनाओ कोई मामुली चुनाओ नहीं है यह चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने का समविधान को बचाने का और जो गरीबों का हक है किसानों का हक है पिछड़े वर्गों का, दलितों का, आदिवासियों का गरीब जेनरल कास के लोगों का हक है उसको बचाने का हक है उसको बचाने का चुनाव है ये बात आप याद रखिए क्योंकि अगर ये चुनाव जहां मैच फिक्सिंग की जा रही है वो पूरे देश को दिख रहा है बीजेपी के लोग कह रहे है कल मैं से व्यक्ति मिलने आया मुझे कहता है मैं ट्रेन से आया मेरे साथ बीजेपी के कार्यकरता बैठे थे उन्होंने कहा कि कुछ ना कुछ गड़बड है ये सचाई है एलेक्शन कमिशन के लोगों को नरेंद्र मोदीजी ने बठाया दो नेताओं को दो चीफ मिनिस्टरों को जेल में डाला चुनाओ से कुछी महीने पहले अगर डालना था तो छे महीने बाद डाल देते छे महीने पहले डाल देते नई चुनाओ से दो तीन महीने पहले तो चीफ मिनिस्टर को डालना था आपने हमारे बैंक अकाउंट बंद किये बैंक अकाउंट बंद करने थे छे महीने पहले करते एक साल पहले करते छे महीने बाद करते कोई फरक नहीं पड़ता आप चाहते हो कि विपक्ष चुनाओं ना लड़ पाए और इसलिए आपने कॉंग्रेस पार्टी के बैंक अकाउंट रद किये आपने एलेक्शन कमिशन में अपने लोग बैठाए आप जुडिशरी पे दबाव डाल रहे हो क्योंकि आप चाहते हो कि मैच फिक्स हो समविधान रद किया जाए और आप सत्ता में रहो मगर भाईयों और बेनों मैं सच बोलता हूँ और मेरी बात आप अच्छी तरह सुन लो अगर हिंदुस्तान में मैच फिक्सिंग का चुनाओ पीजेपी जीते और उसके बाद समविधान को उन्होंने बदला तो इस पूरे देश में आग लगने जा रही है जो मैंने कहा याद रखो ये देश नहीं बचेगा ये चुनाओ ये चुनाओ वोट वाला चुनाओ नहीं है ये चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने वाला चुनाओ है समविधान की रक्षा वाला चुनाओ है तन्यवाद जेहिए पार चुनाओ ये चुनाओ है कि रखो ये चुनाओ है ये चुनाओ है झाल